Hello guys, welcome to Civil Construct. Civil Engineers and Construction Professionals Training Institute. Friends, आज हम लोग बात करने वाले हैं Threading और Coupler के बारे में. कि हम लोग एक Threading क्यों provide करते हैं? कैसे provide करते हैं? ये Threading कैसे करते हैं, साइट पे? ये आप देख सकते हैं, ये और और calend etation machine है. इसमें मैं आप लोगों को पहले बताऊंगा कि यह cold forging कैसे करते हैं आप लोग देख सकते हैं यह जो एरिया को short करके जो ठिक करता है जिससे यह आप देख सकते हैं इस टाइप से होगा और यह जो है आप लोग देखेंगे यह जो cold forging है इसको बोलते कोल्ड फोर्जिंग प्रोसेस यह आप लोग देख सकते हैं इस टाइप से आप लोगों को अगर वीजिबल होगा यह प्रेस होगा कॉंप्रेशर में यह जो प्रेशर है यह आप देख सकते प्रेशर देखें देखेंगे यह जब आएगा तो cold forging हो जाएगा कि यह आप लोग देखेंगे यह इस टाइप से जो है फोर्जिंग प्रोसेस होता है यह आप लोग देखेंगे यह जो है यह ठीक हो गया इसके बाद में हम लोग जो है थ्रेडिंग मशिन में फ्रेड्स प्रोवाइड करते देखेंगे आप लोग यह मैं आप लोग को बता यह जो है यह थ्रेडिंग मचीन है इसमें हम लोग प्रोवाइड करेंगे थ्रेडिंग यह देखिए आप कि यह जो है कि टाइट टे कि अब आप कि आप लोग देखेंगे कि यह जो एक क्पलर खां यह जो है यह जो है फ्रेडिंग मचीन यह वन साइट ट्रेड़ हो गया अधर सेकंड जो है जो जो स्व्लाइश हो गी यह आप देख सकते हैं 32 mm का कपलर है यह 32 mm यह 25 mm हम लोग जनरली 20 25 32 40 mm की बास को कपलर्स प्रोवाइड करते हैं और यह जो कपलर्स है फ्रेंट्स मैं आप लोगों को प्रैक्टिकली साइट पर बताने वालाऊं किस टाइप से कपलर्स जो है अम लोग प्रोवाइड करते हैं यह जो देख सकते हैं फ्रेंट्स यह जो है इस टाइप से हम लोग कपलर्स प्रोवाइड करते हैं यह आप लोग देखेंगे जो वर्टिकल बास है यह वर्टिकल बास में कपलर्स प्रोवाइड किया हुआ है यह जो नीचे वाली बार है इसमें थ्रेडिंग प्रोवाइड क करते हैं तो थैंक यू सो मच्छ वाचिंग इस वीडियो